अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका babloo lahori और आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ dcode bold 3 pro को। जितनी इस फ़ोन के रिव्यू की डिमांड थी ना, मैं उतना ही लेट हो गया हूँ। तबीयत थोड़ी डाउन थी, बट आप लोगों के जो लाइक्स हैं ना, वो देख के मैं टक से वापस आ गया हूँ आपके पास। तो बहरहाल इस फ़ोन को पिछले कोई सात आठ दिनों से एज ए मैं प्राइमरी फ़ोन चला रहा हूँ। प्राइस के हिसाब से जो स्पेसिफिकेशन है वो तो बहुत तगड़ी है इसकी, फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास प्राइस है, बट मैंने इसको ना, मैंने छत्तीस सैंतीस के आसपास बाई किया था। अभी मार्केट सिचुएशन क्या है वो भी आपको बताऊंगा और वीडियो को पूरा देखोगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या फिर नहीं। देखो, प्राइस के हिसाब से इस फ़ोन का जो डिज़ाइन लैंग्वेज, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है ना, वो ऑन टॉप है इस टाइम पे, क्योंकि बजट कैटेगरी में जो मोस्टली ब्रांड आपको पता है प्लास्टिक बिल्ड यूज़ कर रहे होते हैं, तो इस तरह की चीज़ें चलती हैं। बट यहाँ पे ग्लास पैक के ऊपर यह फ़ोन आता है। फ़ोन की प्रोफाइल भी पतली है, इसका जो वेट है वो भी आइडियल रेंज में है, वन नाइन्टी ग्राम के आसपास है, तो भारी भी नहीं है, पतला है, होल्ड करने के ऊपर प्रीमियम फील आती है। और ऑब्वियसली इसकी ग्लास बैक है, उसको प्रोटेक्शन के लिए उन्होंने डब्बे में केस को भी रखा हुआ है, अच्छी बात है, और हैंड्स फ्री भी इंक्लूड की हुई है, ये भी बड़ा प्लस पॉइंट है। उसके अलावा एक पीडी चार्जर इन्होंने दिया हुआ है, टाइप सी टू सी वाला, और तैंतीस वाट का ये चार्जर है। मतलब पीडी चार्जर देना इस कैटेगरी में दूसरे ब्रांड अभी टाइप ए टू सी में ही अटके हुए हैं, तो ये भी एक बड़ा प्लस पॉइंट है। और ये जो तैंतीस वाट है, इसकी बड़ी जो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है ना, उसको तकरीबन एक घंटे में कोई इक्यानवे या बानवे परसेंट के आसपास चार्ज कर देता है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन है, जिसको आप परमानेंट भी यूज़ कर सकते हो, बट परमानेंट यूज़ करते हुए जो इसका आइडल ड्रेन है ना, जो ओवरनाइट रख के आप फ़ोन को सो जाते हो, सुबह उठ के देखते हो, तो कुछ दस परसेंट के आसपास बैटरी ड्रेन हुई होती है। ये सिंगल सिम के ऊपर मैं इसका आइडल ड्रेन बता रहा हूँ आपको। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है जो हर बार काफ़ी अच्छे से काम कर रहा था। और इस फोन के जो हैप्टिक्स हैं, जो टाइपिंग का फीडबैक है, वो नॉर्मल वाइब्रेशन वाला है। इस फोन के बॉक्स पे dcode ने मेंशन किया हुआ manufactured in Pakistan, but actual में ये मैन्युफैक्चर नहीं हुआ पाकिस्तान में। उसका मैं जो क्लूज़ हैं मुझे रिसर्च करते हुए मिले हैं कि एक तो जो बांग्लादेश में लोकल ब्रांड है सैम्फनी, उन्होंने भी सेम फ़ोन लॉन्च किया है हीलियो एटी के नाम से। तो बेसिकली कोई चाइना में सप्लायर होगा जिससे ये मतलब फ़ोन्स ले रहे हैं, कम्प्लीटली बिल्ड यूनिट आ रहे हैं, ये असेंबल कर रहे हैं, वाट जो भी है, तो ये अपनी कस्टमाइजेशन करवा लेते हैं अपने लोगों के हिसाब से। तो रीब्रांडिंग बुरी चीज़ नहीं है जब तक ये यूज़र के फ़ायदे के लिए हो, उनको पैसे अच्छे पैसों में अच्छे फीचर्स मिल रहे हो। करंटली जो हालात है ना इस टाइम पे पाकिस्तान में, कोई भी ऐसा जो स्मार्टफोन ब्रांड है जो इस टाइम पे चल भी रहे हैं पाकिस्तान में, कोई भी लोकल मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहा, तो ये आते सारे बाहर से ही हैं। देखो, डिस्प्ले पे मेरी बातें थोड़ी ध्यान से सुनना, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस कुछ अच्छा भी रहा है, कुछ कमियां भी मुझे डिस्प्ले को लेकर नोटिस हुई हैं इस फ़ोन के। पहले तो यह है कि एमोलेड डिस्प्ले है, टेन एटी पी रेजोल्यूशन है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के ऊपर आता है, जिसको सेटिंग में से आप ऊपर नीचे कर सकते हो। बिंदी वाला पंच होल भी है, बेजल एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा दिया हुआ है, और डिस्प्ले पे गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन भी है। तो ये जो नंबर है ना डिस्प्ले के स्पेसिफिकेशन के, ये इस कैटेगरी में ना छत्तीस, सैंतीस, अट्ठतीस की कैटेगरी में सब दूसरे फ़ोन्स को बीट कर देता है। अब जो कमियां नोटिस हुई हैं वो ये है कि कंटेंट देखते हुए ना, वीडियोस वगैरह देखते हुए डिस्प्ले थोड़े बूस्टेड कलर दिखाता है इसके। बूस्टेड इन अ सेंस के जो ऑरेंज है थोड़ा सा रेडिश चला जाता है, थोड़ा पिंकिश टाइप का टिंट है। आल्दो इसके कलर प्रोफाइल्स हैं नीचे, मैंने उसमें ट्वीकिंग करके देखी है, बट स्टिल अगर आप कंपेयर करके देखते हो ना रेडमी नोट 12 के साथ मैं, वो भी इसी कैटेगरी का फ़ोन है अंडर 45,000 आ जाता है, उसकी कलर एक्यूरेसी मुझे काफ़ी बेटर लगी है। इसको मैं कलर एक्यूरेसी में सेवन नंबर दूंगा दस में से। तो ये चीज़ें अगर आप कंपेयर नहीं करते फिर कोई ऐसी मसले वाली बात नहीं है। तो मैंने नोटिस किया तो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि थोड़े बूस्टेड कलर हैं, बट एक्चुअल में जो मसला मैंने नोटिस किया ना मेन, वो इसकी ऑटो ब्राइटनेस वाला जो सेंसर है उसकी कैलिब्रेशन अच्छी नहीं है, उसमें कोई बग है, कोई ग्लिच आया हुआ है कि लो लाइट में जाके वो कंफ्यूज रहता है कि कितनी ब्राइटनेस देनी है, अप डाउन अप डाउन इस तरह वो खुद ही करता रहता है। तो मतलब ये ग्लिच है इस फोन में, आपको ऑटो ब्राइटनेस इसको हटाना पड़ता है। और गेम वगैरह खेलते हुए थोड़ा सा जहाँ पे सेंसर कवर होता है तो ये ब्राइटनेस को एकदम डाउन कर देता है आपको, मतलब गेम के दौरान भी ना मतलब ऊपर नीचे करनी पड़ती है। तो ये जो ऑटो ब्राइटनेस वाला सेंसर है ना, इसका प्रॉब्लम है इस फोन के अंदर। बाकी आउटडोर्स में आप इसको तेज़ रोशनी में भी यूज़ करोगे ना तो विजिबिलिटी को लेके कोई भी इशूज़ नहीं है, और काफ़ी हद तक जो इसकी ऑटो ब्राइटनेस है वो तेज़ रोशनी में ठीक काम कर जाती है, थोड़ा बहुत कहीं पे ऊपर नीचे वहाँ पे भी करती है, लेकिन ज़्यादा इशू ये लो लाइट में करती है। और अपडेट्स का अपडेट से फिक्स होने वाला मैं इसलिए नहीं आपको कह सकता क्योंकि मुझे कुछ कन्फर्मेशन नहीं है कि इस फोन को कोई अपडेट आनी भी है कि नहीं आनी। देखो डिस्प्ले स्पेसिफिकेशन को जब देखा ना तो मेरी एक्सपेक्टेशन बहुत बढ़ गई, बट मेरे अरमान आंसू में उस टाइम पे बह गए जब मैंने इसमें वाइड वन एल थ्री का सपोर्ट देखा। अब मैं इस तरह का यूज़र हूँ कि अगर मैं कोई चालीस हज़ार रुपये के आसपास कोई डिवाइस ढूंढ रहा हूँ, अगर एमोलेड है तो मतलब बहुत अच्छी बात है भाई। और नेटफ्लिक्स चलाने के लिए मुझे टेन एटी पी चाहिए ही चाहिए, उसमें वाइड वन एल वन चाहिए, जो इस कैटेगरी में दूसरे ब्रांड दे रहे हैं, बट यहाँ पे ये ऑफर नहीं कर रहा। तो मेरे टाइप का जो यूज़र मोस्टली मीडिया कंज्यूम करता है और नेटफ्लिक्स वगैरह देखता है या ओ टी टी प्लेटफॉर्म देखता है, तो उसके लिए थोड़ा सा डील ब्रेकर टाइप की चीज़ है। और बाकी यूट्यूब पे आपने वीडियोस देखनी है, वहाँ पे रेजोल्यूशन बेहतरीन दिखाता है, टू के रेजोल्यूशन तक आप यूट्यूब पे वीडियो प्लेबैक ले सकते हो इसके, और मतलब सही रहता है वहाँ पे। बस कलर बूस्टेड वाला जो मैंने आपको बताया ना, वो चीज़ें थोड़ी सी अपने माइंड में रखना, बाकी वहाँ पे चीज़ें ठीक है। जो स्पीकर क्वालिटी है, बॉटम फायरिंग सिंगल स्पीकर है, सिंगल स्पीकर के हिसाब से जो उसका आउटपुट है वो मुझे ठीक लगा है। और बिकॉज मेरा रिव्यू थोड़ा सा लेट है तो काफ़ी यूज़र्स जो हैं bold 3 pro को यूज़ भी कर रहे होंगे, काफ़ी लोगों ने बाई भी कर लिया होगा। आपका जो फीडबैक है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जिन्होंने अभी इसको बाय करना है, तो नीचे कमेंट्स में आप अपना भी फीडबैक ज़रूर देना। परफॉर्मेंस वाली कैटेगरी में भी फ़ोन बॉक्स पैक की कैटेगरी में ना अच्छा हार्डवेयर लेके आता है हीलियो जी नाइन्टी नाइन का। इसके जो बेंचमार्क स्कोर्स हैं वो भी आप देख सकते हो। दूसरा परफॉर्मेंस इसकी ठीक है, अगर आप मतलब इसको डे टू डे यूज़ में थोड़ा हैवी भी चलाते हो तो सही चलता है, तेज़ तेज़ भी यूज़ करते हो फ़ोन कहीं पे अटकता नहीं है। उसका रीज़न है इसकी eight G B L P D D R four X RAM के साथ U F S one two eight G B की स्टोरेज है, और यू एफ एस स्टोरेज से जो ऐप ओपनिंग टाइम है वो भी बेहतर रहता है, और मतलब एनिमेशंस वगैरह भी ठीक हैं। इस फ़ोन में एंड्रॉयड थर्टीन का मतलब ये ओ एस लेके आता है और प्योर स्टॉक एंड्रॉयड वाली फील है, थोड़ी बहुत कस्टमाइज्ड ऐप मिल जाती है dcode वगैरह की। तो अपडेट्स इसको आती हैं कि नहीं आती इस चीज़ का भी कुछ भी क्लू नहीं है, कोई भी आइडिया नहीं, ब्रांड ने भी कुछ नहीं बताया। तो बड़ा लेटेस्ट एंड्रॉयड पे इस टाइम पे चल रहा है, तो वो वहाँ पे चीज़ें ठीक है। गेमिंग मैंने की है, गेमिंग का एक्सपीरियंस भी अच्छा है, मैंने पबजी खेली है, फोर्टी एफ़ का जो kind of decent game play है वो इसके ऊपर मिल जाता है। फायर कनेक्टिविटी ठीक है, टच रिस्पॉन्स में भी कोई इशू मुझे नहीं लगा, जायरो भी हार्डवेयर वाला है तो पबजी गेम प्ले भी ठीक है। Call of duty medium graphics पे खेली है, वहाँ पे भी चीज़ों को बेहतर हैंडल कर लेता है मीडियम ग्राफिक्स पे। और उसके अलावा एसफॉल्ट नाइन की है, एसफॉल्ट नाइन गेम भी मतलब अच्छी रीजनेबल गेम प्ले मिला मुझे। क्रिकेट की गेम के लिए वहाँ पे भी गेम प्ले इसका मुझे अच्छा मिला, तो परफॉर्मेंस इसकी मुझे बेहतर लगी है। बाकी इस फोन को यूज़ करने के जो मेरे स्टैट्स हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ, जिससे आपको बैटरी बैकअप का आइडिया मिल जाएगा। तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे रख के मैंने इस फोन को यूज़ किया है, कोई मतलब सात घंटे के आसपास स्क्रीन ऑन टाइम मुझे दिया। अगर आप वेरिएबल रिफ्रेश रेट के साथ जाते हो या सिक्सटी हर्ट्ज़ पे यूज़ करते हो तो ये आपको और बेहतर स्क्रीन ऑन टाइम दे सकता है। अ, मैंने हैवी यूज़ किया है, मतलब मॉडरेट वाला जो मेरा यूज़र है, डेटा कनेक्शन भी चला रहा हूँ, हॉटस्पॉट भी यूज़ कर रहा हूँ, तो एक दिन मेरा आराम से इस फ़ोन के साथ निकल रहा था। अगर आपका नॉर्मल यूज़ है तो डेढ़ दिन भी जा सकता है। बाकी उन्होंने जो पीडी चार्जिंग दी है तैंतीस वाट की, ये एक अच्छा स्टेप लिया हुआ है इन्होंने। और जो चार्जिंग टाइम वो मैंने आपको बता दिया, नाइन्टी नाइन पे जाके इसकी जो बैटरी है ना वो स्टक हो जाती है, मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं करता। अनप्लग करके अगेन प्लग करो ना तो फिर हंड्रेड परसेंट का नंबर शो करता है। तो ये मतलब चीज़ें नोटिस की है मैंने। बाकी बैटरी बैकअप ठीक लगा मुझे। बाकी देखो नेटवर्क रिसेप्शन इस फोन का बेहतरीन लगा है, जो कॉल क्वालिटी है वो भी ठीक है। दो माइक्स हैं, एक ऊपर एक नीचे वाली साइड के ऊपर। जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो गूगल डायलर वाली, जिसमें अगले बंदे को नोटिफिकेशन चला जाता है। और फोर जी प्लस नहीं है, फोर जी एल टी के ऊपर जो डेटा कनेक्शन की स्पीड्स हैं वो रीजनेबल आती हैं, मैंने इनको टेस्ट करके देखा है। एन एफ सी का भी सपोर्ट रखा हुआ है इस फोन में, वोल्टी ई का भी सपोर्ट है वो मिल जाता है, वाईफाई कॉलिंग का भी सपोर्ट इस फोन के अंदर मिल जाता है, ओ टी जी भी चल जाती है। मतलब किसी साइड से भी कोई ऐसी कमी नहीं मुझे लगी। और प्रॉक्सिमिटी सेंसर जो है कॉल्स के ऊपर वो भी सही से काम कर रहा था। कैमरा परफॉर्मेंस जो है ना इस फोन की, बैक पे तीन सेंसर हैं, काम का एक ही सेंसर है पचास मेगापिक्सल, बाकी के जो दो हैं वो रेलू कट्टा कैटेगरी के हैं। फ्रंट पे नंबर अच्छा लगा है सेल्फी का सोलह मेगापिक्सल। बट मैंने इसके कैमरा को यूज़ करके देखा, मुझे कोई भी सरप्राइजेस नहीं मिले। मतलब ऐसा है कि जैसे कैमरा बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, नहीं, एवरेज ही परफॉर्म कर रहा है बजट कैटेगरी के हिसाब से। और थोड़ी सी डिटेल्स की कमी लगी है, कलर्स थोड़े से बूस्टेड दिखाता है ये। H D R normal mode में चलता है, पोर्ट्रेट मोड में मतलब लाइट को कंट्रोल नहीं करता, तो लाइट कंट्रोल इतना मज़े का नहीं है कैमरा का। और फ्रंट जो सेल्फी है वो भी सोलह मेगापिक्सल की है, वो नंबर ही है बस, वो फीकी फीकी सी सेल्फी कैप्चर करता है। लाइट कंट्रोल फ्रंट कैमरा का भी अच्छा नहीं है, डिटेल्स भी इतनी मुझे मज़े की नहीं लगी। और जो इसकी वीडियोग्राफी है बैक साइड से टू के रेजोल्यूशन तक जाती है, maximum ten eighty P sixty F P S का भी ऑप्शन अवेलेबल है। बट जो स्टेबल मोड है, जो ई I S है, वो ten eighty P thirty F P S पे काम करता है। डिटेल्स बस ऐसी है, दुनिया हिल रही है, जो थर्टी एफ पी एस है वहाँ पे थोड़ी स्टेबल वीडियो बनाता है, बट नॉर्मल सी डिटेल्स हैं। फ्रंट पे जो वीडियोग्राफी है वो भी आप सैंपल देख रहे हो। तो मतलब ये इस कैटेगरी का फ़ोन अगर आप कैमरा के लिए देख रहे हो यार ये कोई कैमरा फ़ोन बना दिया है, ऐसा नहीं है, एवरेज ही कैमरा। देखो रीसेल को लेके, आफ्टर सेल सर्विस को लेके बहुत सारे यूजर्स के माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है कि भाई मतलब क्या सिचुएशन रहने वाली है।
अब अगर कोई छोटा ब्रांड अच्छा काम करे तो उसको अप्रिशिएट भी करना चाहिए, जहाँ पे वो बड़े ब्रांड से भी बेहतर काम कर रहा है तो ये चीज़ें तो अपनी जगह पे हैं। But dcode का जो नाम है ऑब्वियसली बड़े ब्रांड से नीचे ही है थोड़ा सा। तो इनके तीन मेजर सिटीज़ में मैंने देखा वारंटी कार्ड पे मेंशन है जो सर्विस सेंटर कराची, लाहौर, रावलपिंडी। और इनका जो यूनिवर्सल एक्सेस नंबर है वैसे उस पर मैंने टेस्टिंग के लिए कॉल की, मैंने कहा ज़रा थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन वगैरह लें, तो वर्किंग डे में कॉल की, मेरी कॉल अटेंड नहीं हुई, तो थोड़ा सा ना क्वेश्चन मार्क आ जाता है ये वाली चीज़ें। तो ये चीज़ें भी थोड़ी सी आप देख लेना। बहरहाल पैसों के हिसाब से जो फीचर्स थे वो तो चीज़ें मैंने आपको बता दी। देखो अगर मैं सम अप करूँ ना अपने रिव्यू को dcode bold 3 pro के बारे में, तो जो मैक्सिमम प्राइस टैग मैं रिकमेंड कर सकता हूँ इस फ़ोन के लिए वो छत्तीस, सैंतीस, मैक्सिमम अड़तीस हज़ार रुपये के आसपास। जो कमियाँ मैंने बताई हैं अगर आप उनके ऊपर मैनेज कर सकते हो तो ये इस कैटेगरी के पैसा वसूल फ़ोन बन जाता है। But अगर आप मैनेज नहीं कर सकते इन, इन कमियों के साथ, आपको एक ऐसा फ़ोन चाहिए जिनमें वो कमियां भी ना हो जो मैंने मेंशन की हैं, फिर आपको थोड़ा सा बजट बढ़ाना पड़ेगा। आपको 43, 44 के आसपास अगर Redmi Note 12 मिलता है, उसका डिस्प्ले, उसकी जो कलर एक्यूरेसी डिस्प्ले की, वो ये बाकी थोड़ी बहुत जो चीज़ें हैं वो इससे बेहतर है। और 45, 46, 47 के आसपास स्लाइटली यूज्ड आपको कैमन 20 प्रो अगर मिल जाता है तो वो तो फिर और ज़्यादा बेटर डील है इसके अंदर। तो I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। बाकी ये वीडियो यहीं तक थी। बहुत जल्दी मैं आपको बेस्ट फ़ोन जो होते हैं डिफरेंट प्राइस कैटेगरी के उनकी वीडियोस देने वाला हूँ, तो मेक श्योर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है और ताकि वो जो वीडियोस हैं वो आपसे मिस ना हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।